ओम शान्ती तीन छे दो हजार चौबिस की साकार मुरली मीठे बच्चे विश्व का मालिक बनाने वाले बाप को बड़ी रुची से याद करूं याद से ही तुम सतो प्रधान बनेंगे प्रश्ण किस एक बात पर पूरा ध्यान हो तो बुद्धी के कपाट खुल जाएंगे उत्तर पढ़ाई पर भगवान पढ़ाते हैं इसलिए कभी भी पढ़ाई मिस नहीं होनी चाहिए जहां तक जीना है वहां तक अमरत पीना है पढ़ाई में अटेंशन देना है कपाट ही खुल जाएंगे ओम शान्ति शिव भगवान वाच साली ग्रामो प्रति यह तो सारे कल्प में एक ही बार होता है यह भी तुम जानते हो और कोई भी जान न सके मनश्य इस रचाइता और रचना के आदी मध्य अंत को बिलकुल ही नहीं जानते तुम बच्चे जानते हो कि स्थापना में विखन तो पढ़ने ही है इसको कहा जाता है ज्यान यग्य बाप समझाते हैं इस पुरानी दुनिया में तुम जो कुछ देखते हो वह सब स्वाहा हो जाना है फिर उसमें ममत्व नहीं रखना चाहिए बाप आकर पढ़ाते हैं नई दुनिया के लिए यह है पुरुशोतम संगमियो यह है विशस और वाइसलेस का संगम जिपकि चेंज होनी है नई दुनिया को कहा जाता है वाइसलेस वर्ल्ड आदिसनातन देवी देउता धर्म ही था यह तो बच्चे जानते हैं पॉइंट से समझने की है बाप रात दिन कहते रहते हैं बच्चे तुमको गोहेते गोहे बाते सुनाता हूँ जहां तक बाप है पढ़ाई चलनी है फिर पढ़ाई भी बंद हो जाएगी इन बातों को तुम्हारे सवाए कोई भी नहीं जानते तुम्हारे में भी नंबर वार हैं जो फिर बाप दादा ही जानते हैं कितने गिरते हैं, कितनी तकलीफ होती है ऐसे नहीं सदैव सभी पवित्र रह सकते हैं पवित्र नहीं रहते तो फिर सजाएं खानी पड़ती हैं माला के दाने ही पास्वे दॉनर्स होते हैं फिर प्रजा भी बनती है यह बहुत समझने की बाते हैं तुम कोई को भी समझाओ तो वह समझ थोड़े ही सकते हैं, टाइम लगता है, सो भी जितना बाप समझा सकते उतना तुम नहीं, रिपोर्ट साधी जो आती हैं उनको बापे ही जानते हैं, फलाना विकार में गिरा यह हुआ, नाम तो नहीं बता सकते, नाम बताएं फिर उनसे कोई बात करना भी पसंद नहीं करेंगे सब नफरत की द्रश्टी से देखेंगे दिल से उतर जाएंगे सारी की कमाई चट हो जाएगी यह तो जिसने धक्का खाया वह जाने या बाप जाने यह बड़ी गुप्त बाते हैं तुम कहते हो फलाना मिला उनको बहुत अच्छा समझाया वह सेवा में मदद कर सकते हैं परन्तुबह भी जब सम्मूख हो ना समझो गवर्नर को तुम अच्छी तरह समझाते हो परन्तुबह थोड़े ही किसको समझा सकेंगे कोई को समझाएंगे तो मानेंगे नहीं जिसको समझने का होगा वही समझेगा दूसरे को थोड़े ही समझा सकेंगे तुम बच्चे समझाते हो कि यह तो काटो का जंगल है इसको हम मंगल बनाते हैं मंगल हम भगवान विश्णू कहते हैं यह श्लोकादी सब भक्ती मार्ग के हैं मंगल तब होता है जब विश्णू क का राज्य होता है विश्णु अवतरण भी दिखाते हैं बावन ने सब कुछ देखा हुआ है अनुभवी है ना सभी धर्मवालों को अच्छी तरह जानते हैं बाप जिस तन में आएंगे तो उसकी परस्नालिटी भी चाहिए ना तब कहते हैं बहुत जन्मों के अंत में जबकि यहां का बड़ा अनुभवी होता है तब मैं इन में प्रवेश करता हूँ वह भी साधारण परस्नालिटी का यह मतलब नहीं कि राजा रजवार हो नहीं इनको तो बहुत अनुभव है इनके रत में आता हूँ बहुत जन्मों क अंत में तुमको समझाना पड़े यह राजधानी स्थापन होती हैं, माला बनती हैं, यह राजधानी कैसे स्थापन हो रही हैं, कोई राजा रानी कोई क्या बनते हैं, यह सब बाते एक ही दिन में तो कोई समझ नहीं सकता, बेहद का बाप ही बेहद का वर्षा देते हैं, भी मुश्किल थोड़े पवित्र बनते हैं यह भी समझने में टाइम चाहिए कितनी सजाय खाते हैं सजाय खाकर भी प्रजा बनते हैं बाप समझाते हैं बच्चे तुम्हें बहुत-बहुत मीठा भी बनना है कोई को दुख नहीं देना है बाप आते ही हैं सब को सुख का रास्ता बताने, दुख से छुडाने, तो फिर खुद किसको कैसे दुख देंगे यह सब बाते तुम बच्चे ही जानते हो, बाहर वाले बड़ा मुश्किल समझते हैं जो भी सब मंदी आदी हैं उन सब से ममत तोड़ देना है, घर में रहना है परन्तु निमित मात्र, यह तो बुद्धी में हैं कि यह सारी दुनिया खत्म हो जानी है, परन्तु यह ख्यालात भी किसको रहता नहीं, जो अनन्य बच्चे हैं वह समझते हैं, वह भी अभी सीखने का पुरुशार्त करते रहते हैं, बहुत फेल भी हो पड़ते हैं, माया की चकरी बहुत चलती हैं, वह भी बड़ी बलवान हैं, परन्तु यह बाते और कोई को थोड़े ही समझा सकते हैं, तुम्हारे पास आते हैं, समझाना चाहते हैं, यहां क्या होता है, इतनी रिपोर् अब इन लोगों की तो बदली होती रहती है तो फिर एक एक को घर बैट समझाना पड़े। हैं बेहत का बाप जो नॉलेजफुल है वह हमको पढ़ाते हैं अमरपुरी अत्वा हैवन में ले जाने के लिए हमको यह नॉलेज मिलती है आएंगे वही जिन्नोंने कल्प कल्प राज लिया है कल्प पहले मुआफिक हम अपनी राजदानी इस्थापन कर रहे हैं यह माला ब मिलती है बेहद की वाते जो बाप के मददगार बनते हो वही उच्पद पाते हो वास्तों में तो मदद अपने को ही करनी है पवित्र बनना है सतो प्रधान थे फिर से बनना है जरूर बाप को याद करना है उठते बैठते चलते बाप को याद कर सकते हो जो बाप हमको किसम की रिपोर्ट्स लिखते हैं बाबा हमको माया के विकल्प बहुत आते हैं बाप कहते हैं युद्ध का मैदान है ना पांच विकारों पर जीत पानी है बाप को याद करने से तुम भी समझते हो हम सतो प्रधान बनते हैं बाप आकर समझाते हैं भक्ती मार्ग वाले कोई भी जानते नहीं यह तो पढ़हाई है बाप कहते हैं तुम पावन कैसे बनेंगे तुम पावन थे फिर बनना है देवता पावन है ना बच्चे जानते हैं हम स्टूडेंट पढ़ रहे हैं भविश्य में फिर सूर्यवंशी राज्य में आएंगे उसके लिए पुरुशार सुन तीर कमान आदी दे दिये हैं क्या वहाँ बाहु बल की लडाई थी जो तीर कमान आदी चलाएं ऐसी कोई बात हैं नहीं आगे बाणों की लडाई चलती थी इस समय तक की भी निशानिया हैं कोई कोई चलाने में बड़े होशार होते हैं अब इस ग्यान में लडाई की कोई बात नहीं है तुम जानते हो शिव बाबा ही ज्यान का सागर है जिससे जिन से हम यह पद पाते हैं अब बाप कहते देह सहित देह के सभी सम्मंधों से ममत्व तोड़ना है यह सब पुराना है नई दुनिया गोल्डन एज भारत था कितना नाम मशहुर था प्राचीन योग कब और किसने सिखाया यह किसको पता नहीं जब तक खुद ना आकर समझाए यह है नई चीज कल्प कल्प जो होता आया है वही फिर रिपीट होगा उसमें फर्क नहीं पढ़ सकता बाप कहते हैं अब यह अंतिम जन्म पवित्र रहने से फिर 21 जन्म तुमको कभी आप पवित्र नहीं होना है बाप कितना अच्छी रिती समझाते हैं फिर भी सब एक रस थोड़े ही पढ़ते हैं रात दिन का फर्क है आते हैं पढ़ने फिर आते हैं पढ़ने लिए फिर थोड़ा पढ़कर गुम हो जाते हैं जो अच्छी रिती समझते हैं वह अपना अनुभ भी सुनाते हैं कैसे हम आए फिर कैसे हमने पवित्रता की प्रतिग्या की बाप कहते हैं पवित्रता की प्रतिग्या कर फिर एक बार भी पतित बना तो की कमाई चट हो जाएगी फिर वह अंदर में खाता रहेगा किसको भी कहना ही सकेंगे कि बाप को याद करूं मूल बात तो विकार के लिए ही पूछते हैं तुम बच्चों को यह पढ़ाई रेगुलर पढ़नी है बाप कहते हैं हम तुमको नई-नई बात सुनाता हूं तुम हो स्टूडेंट तुमको भगवान पढ़ाते हैं भगवान के तुम स्टूडेंट हो ऐसी उचते उच पढ़ाई को तो एक दिन भी मिस नहीं करना चाहिए एक दिन भी मुरली ना सुनी तो फिर एपसेंट पढ़ जाती हैं अच्छे-च्छे महारती भी मुरली मिस कर देते हैं वह समझते हैं हम तो सब कुछ जानते हैं मुरली नहीं पढ़ी तो क्या हुआ अरे एपसेंट पढ़ जाएगी नापास हो जाएगे भाप खुद कहते हैं रोज ऐसी अच्छी अच्छी पॉइंट से सुनाता हूँ जो समय पर समझाने में बहुत काम आएंगी नहीं सुनेंगे तो फिर कैसे काम मिलाएंगे जब तक ज खमंड नहीं होना चाहिए अरे भगवान बाप पढ़ाते हैं उसमें तो एक दिन भी मिस नहीं होना चाहिए ऐसी एसी पॉइंट से निकलती हैं जो तुम्हारा वा किसी का भी कपाट खुल सकता है आत्मा क्या है परमात्मा क्या है कैसे पाट चलता है इसे समझने में टाइ बस्ता है बाप को याद करते करते चले जाना है याद से ही तुम पवित्र बनते हो कितना बने हो सो तो तुम समझ सकते हो इंप्योर को बल जरूर कम मिलेगा मुख्य आठ रत नहीं है जो पास्वे दॉनर हो जाते हैं वह कुछ भी सजा नहीं खाते हैं यह बड़ी महीन बा आई है तो अपने में भी नहीं होगा कि हम देवता बन सकते हैं बाप को याद करने से ही तुम पदमा पदम भागशाली बनते हो इसके सामने तो वह धन्दा आदी कुछ भी काम का नहीं है कोई भी चीज काम आने वाली नहीं है फिर भी करना तो पढ़ता ही है यह कभी भी आना चाहिए कि हम शिवाबा को देते हैं अरे तुम तो पदमा पदम पती बनते हो देने का ख्याल आया तो ताकत कम हो जाती है मनुष्य इश्वर अर्थ दान पुढ़ने करते हैं लेने के लिए वह देना थोड़े ही हुआ भगवान तो दाता है ना दूसरे जन्व में कि मीठे सिकलिदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी मात पिता बाप दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते नमस्ते धारना के लिए पीना है, सिक्षाओं को धारण करना है, भगवान पढ़ाते हैं, इसलिए एक दिन भी मुरली मिस नहीं करनी है, दूसरा पदमों की कमाई जमा करने के लिए निमित्र मात्र, निमित्र मात्र घर में रहते, कामकाच करते, एक बाप की याद में रहना है, वर्दान प्रसन्नता की रुहानी परसनालिटी द्वारा सर्व को अधिकारी बनाने वाले गायन और पूजन योग्यभव जो सर्व की संतुष्टिता का सर्टिफिकेट लेते हैं, वह सदा प्रसन रहते हैं, और इसी प्रसन्नता की रुहानी परसनालिटी के कारण नामी ग्रामी अर्थात गायन और पूजन योग्यभव जाते हैं, आप शुपचिन तक प्रसन्न चित रहने वाली आत्माओं द्वारा जो सर्व को खुशी की, सहारे की, हिम्मत के पंखों की, उमंगुच्साह की प्राप्ती होती है, यह प्राप्ती किसको अधिकारी बना देती है, कोई भक्त बन जाते हैं, स्लोगन बाप से वर्दान प्राप्त करने का सहज साधन है, दिल का इसने हैं, अच्छा, ओम शान्ती आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा, सुख सागर में गेहरे उतर जाओं, सुख सागर में गेहरे उतर जाओं, हूपल के ना पल भरबंद मेरे, इन लहरों को दामन में भर जाओं, आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा,